हेलो गाइस, मेरा नाम है sheshank belwal और आज की इस वीडियो में मैं बात करूंगा iPhone 7 और iPhone 6s के अंदर iOS 16 का update अभी तक क्यों नहीं आया है इस बारे में, और क्या रीज़न है कि अभी तक डेवलपर बीटा 1 तक का update हमें iPhone 6s और 7 में नहीं मिलता देखने को, और क्या ये आगे के जो भी डेवलपर बीटा आएंगे या जो भी मेन जो रिलीज़ होगा iOS 16 वो क्या हमें iPhone 6s और 7 में देखने मिलेगा नहीं मिलेगा। तो आप iPhone 7, 7 plus, 6s और 6s plus के लिए ये वीडियो मैं बना रहा हूँ, तो जो भी उनके ओनर्स हैं वो इस वीडियो पे ध्यान दिए दीजिए। प्लस अगर मैं बात करूँ सीधा iPhone 6s की, तो iPhone 6s जो है iPhone 7 से एक जनरेशन पुराना है। तो दो हज़ार पंद्रह में ये रिलीज़ हुआ था टू जी बी रैम के साथ। स्टैंडर्ड जो जो था वो मैं बता देता हूँ कि वन पॉइंट एट गीगाहर्ट्ज़ का Apple A nine processor chipset इसके अंदर आता था और दो जी बी रैम के साथ ये रिलीज़ हुआ था। सिक्स एस प्लस के अंदर भी सेम दो जी बी रैम थी, बारह मेगा पिक्सल का कैमरा था और सामने पाँच मेगा पिक्सल का कैमरा था, और ज़्यादा बड़ी बैटरी भी नहीं थी, अट्ठारह सौ एम एच के करीब, और बड़े वाले की थी मतलब सिक्स एस प्लस की थी अराउंड अट्ठाईस सौ एम एच के करीब बैटरी। तो मेन रीज़न जो रहा है iPhone 6s के अंदर iOS 16 नहीं देने का वो यही है कि इस फ़ोन के अंदर ऑलरेडी पाँच update आ चुके थे। iOS 9 से लेके iOS 15, iOS 15 तो कम से कम छः update हो गए, I mean तो छः साल से इस फ़ोन के अंदर लगातार update आ रहे हैं, और अब भी iOS 15 के जो स्टेबल वर्जन हैं वो भी इस फ़ोन के अंदर यहाँ हमें देखने को मिलते हैं। फॉर एग्जांपल कि अगर मैं सेटिंग खोलूँ यहाँ पर अपने फ़ोन की, तो आप देखते हैं सॉफ्टवेयर अभी भी एक अवेलेबल है। अभी नेट नहीं है मेरे फ़ोन में तो इसलिए दिखा नहीं रहा है, लेकिन एक सॉफ्टवेयर अवेलेबल है इसमें, सॉफ्टवेयर update. तो आप देख सकते हैं कि iOS 15.4 करंट में ये चल रहा है, जो कि रिसेंट iOS iPhone 13 में चल रहा है। तो आप देख सकते हैं कि छः साल से फ़ोन के अंदर update है, तो इसका तो लाजमी है कि फ़ोन के अंदर अब update नहीं आएंगे, क्योंकि एक हार्डवेयर की भी एक कैपेसिटी होती है, और जो कि iOS 16 अब फुलफिल नहीं, iOS 16 फुलफिल नहीं कर पा रहा था, that's why Apple ने इसे कट ऑफ कर दिया। तो हमें फिर भी इसके अंदर सिक्स अपडेट्स देखने को मिले हैं iOS 9 से लेके iOS 15, जो कि एक बहुत लंबा update स्पैन है। तो इस चीज़ के लिए बहुत अच्छी बात है, लेकिन हाँ अब एक समय आ चुका था कि एक चीज़ को रोका जाए ताकि iPhone 6s के यूज़र्स जो हैं वो अब नया iphones की तरफ शिफ्ट करें। अभी भी हैं हमारे इंडिया में कि बहुत सारे लोग हैं जो iPhone 4S भी अभी तक यूज़ कर रहे हैं, लेकिन उसी के हिसाब से अब apple ने एक मार्केटिंग स्ट्रेटेजी करके iOS 16 के अंदर नहीं दिए हैं, प्लस iOS iPhone 6s के अंदर update नहीं दिए हैं, प्लस iOS 16 भी कुछ उस तरीके से कंपेटेबल नहीं था iOS iPhone 6s के लिए। अब मैं बात करता हूँ iPhone 7 के बारे में। तो iPhone 7 के अंदर 2016 के सितंबर के महीने में ये लॉन्च हुआ था और लॉन्च होने के बाद से ही मेरे पास है ये फ़ोन। फ़ोन के अंदर थ्री जी बी रैम आती थी, सेवन प्लस के अंदर थ्री जी बी रैम थी, सेवन के अंदर टू जी बी रैम थी, टू पॉइंट थ्री गीगाहर्ट्ज़ का क्वाड कोर प्रोसेसर था, वहीं सिक्स एस में डुअल कोर का प्रोसेसर था। और पहली बार मतलब जो एक वाला ये जो बटन था क्लिक वाला थ्री डी बटन, वो इसमें इंट्रोड्यूस हुआ था और पहली बार ही सेवन प्लस के अंदर डुअल कैमरा लेंस सेटअप अपने देखने को मिला था। फ़ोन के अंदर इतनी अच्छी खूबियाँ हैं और आज भी फ़ोन अच्छे ही तरह चल रहा है, कोई भी हैंगिंग का इशू नहीं है, कोई इशू नहीं है फ़ोन के अंदर, सब अच्छे से चल रहा है। लेकिन स्टिल iOS 16 इस फ़ोन के अंदर क्यों नहीं आया? तो सेम रीज़न है कि फ़ोन के हार्डवेयर तो इसके सही थे, iOS 15 तक चला रहे थे, तो हार्डवेयर वाइज ये फ़ोन अभी भी कंपेटेबल है आईफोन सिक्स, iOS 16 के लिए, लेकिन जस्ट एक मार्केटिंग स्ट्रेटजी के लिए apple ने इसके अंदर update नहीं दिया, क्योंकि अब आई iPhone 7 भी एक 2016 का फ़ोन होने के बाद भी फ़ोन जो है काफ़ी पुराना हो गया था और वो चाहते हैं कि वो लोग शिफ्ट करें अब न्यूअर iphones की तरफ। तो यही एक तरीका था कि अपडेट्स रोक दो और नया फ़ोन अब कस्टमर लेगा। लेकिन अगर मैं बात करूँ इसकी कंपेटिबिलिटी की, तो फ़ोन आज भी अगर आप चाहें तो इसे सेकेंड हैंड वे में ख़रीद सकते हैं, क्योंकि फ़ोन अभी भी बूढ़ा नहीं हुआ है इस तरीके से। अगर मैं आप समझाऊँ आपको, फ़ोन अभी भी काफ़ी चीज़ों को कैपेबल है, वीडियोस बना सकता है। अगर आपको फ़ोन ख़रीदना है तो hundred and twenty eight gigabyte में ही इसका वेरिएंट ख़रीदें, थर्टी टू जी बी नहीं लीजिए। थर्टी टू जी बी मैं चला रहा हूँ और फ़ोन के अंदर काफ़ी कमियाँ हैं थर्टी टू जी बी की वजह से, क्योंकि स्टोरेज कम होती है तो फ़ोन थोड़ा सा डगमगाता है। लेकिन अगर मैं बात करूँ चीज़ों का कि ऐसे हैंडल कर रहा है iOS सिस्टम, जो प्रोसेसर है वो काफ़ी अच्छा है, कोई भी ऐप जो है वो दिक्कत नहीं देती है। अभी मैंने भी इसको रिसेंट update कर रखा है fifteen point four point one पे, जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ पे। तो it's a fifteen point four point one iPhone seven plus और thirty two G B variant है ये मेरा, जैसे कि आप देख सकते हैं। तो कुछ इस तरीके से इसकी कहानी है और इसलिए iOS 16 अभी तक आईफोन के अंदर नहीं आया। तो अगर मैं समराइज़ करूँ वीडियो को और बताऊँ एंड में कि हाँ अब iOS 16 आने के कोई चांस है iPhone 6s और 7 में, तो वो बिल्कुल नहीं है। आपको फ़ोन अब iOS 15 तक लास्ट चलाने ही पड़ेंगे, iOS 16 का कोई रीज़न नहीं है। लेकिन एक बेनिफिट हमें यहाँ देखने को मिल जाता है, तो जो कि है जेल ब्रेकिंग का। आप अपने सिक्स एस और iPhone 7 plus या सेवन को जेल ब्रेक कर सकते हैं अच्छी तरह और उसके अंदर काफ़ी अच्छी मॉडिफिकेशन निकाल सकते हैं जेल ब्रेक के थ्रू। जेल ब्रेक मैं आप इस फ़ोन को करूँगा क्योंकि अब इसके अंदर अपडेट्स तो आएंगे नहीं, और जेल ब्रेक करके आपको और वीडियो शेयर करूँगा कि जेल ब्रेक के थ्रू आप क्या क्या कर सकते हैं। तो अगर आपको जेल ब्रेक के लिए कुछ वीडियोस चाहिए कि जेल ब्रेक की प्रॉपर गाइडिंग चाहिए तो मेरे चैनल पे सब्सक्राइब कीजिए और चैनल को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए चैनल को। और इस जेल ब्रेकिंग पे मैं नई वीडियोस बनाऊंगा। जेल ब्रेक के थ्रू आप अपने फ़ोन को I mean की कस्टमाइजेशन दे सकते हैं और अपने फ़ोन को नया बनाए रख सकते हैं। उसके अंदर कुछ इस तरीके की कस्टमाइजेशन आती है कि आप अपने iOS तक को चेंज कर सकते हैं और उसे एक एंड्रॉयड की तरह यूज़ कर सकते हैं। तो एक एग्जांपल है, आप iOS 16 को भी एक तरीके से iOS 15 के अंदर यूज़ कर सकते हैं। तो वो सब एक जेल ब्रेकिंग के टूल्स हैं, ट्वीक्स हैं, वो सब मैं आपको अपकमिंग वीडियोस में बताऊंगा और, और कैसे iOS 15 को आप जेल ब्रेक कर पाएंगे तो वो भी मैं वीडियो शेयर करूंगा बहुत जल्द। बाकी अभी तक के लिए update यही है कि iOS 16 iPhone 7 और 6s में देखने को नहीं मिलेगा, जो कि अब बिल्कुल आ, सच बात है और नहीं आएगा कोई भी update. बाकी iOS 15 के अभी जितने भी अपडेट्स आने को हैं वो सारे आपको अभी देखने को मिलेंगे, लेकिन iOS 16 नहीं आएगा। बाकी इसके साथ एक फ़ोन और था जिसके अंदर iOS 16 का update नहीं आएगा, वो है iPhone SE first generation, जो कि iPhone 6s के साथ लॉन्च हुआ था 2016 में ही। तो उसके अंदर भी हमें आईफोन के जितने भी अपडेट्स हैं वो देखने को नहीं मिलेंगे iOS 16 के। लेकिन बस यही है इन दी एंड कि आप जेल ब्रेक करने के लिए फ़ोन अब आ, मेरे तरीके मेरे कहने का मतलब ये कि जेल ब्रेक करने के लिए अब फ़ोन आप रेडी है, क्योंकि आज की डेट में आ, हमारी पूरी ही दुनिया में अगर मैं बात करूँ तो आ, कोई भी iPhone 6s और 7 कोई भी फ़ोन हमारे पास ऐसा नहीं है आज की डेट में जो वारंटी में हो। आ, सारे फ़ोन जो हैं वो apple ने बंद भी कर दिए हैं और जो भी फ़ोन अभी चल रहे हैं वो एक्टिव, वो सब वारंटी में नहीं है, तो आप जेल ब्रेक कर सकते हैं कोई भी फ़ोन। तो अभी तक की वीडियो को अगर ज़रा सी भी हेल्पफुल लगे तो प्लीज़ लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए चैनल को। Thank you so much, thanks for watching.